shree shivay namastubhyam. 7 सितंबर जन्माष्टमी का दिन है, शुभ दिन है, कृष्णा जी का प्रकट उत्सव है। अगर 6 तारीख के दिन आप उपाय नहीं कर पाए तो 7 तारीख का दिन हमारे पास है। यह उपाय विशेष आपको रात्रि 12 बजे के बाद करना है। जी हाँ, और अपने घर में ही करना है। तो क्या करना है, चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। स्वागत है moditiofficial चैनल पर। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को और लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। आपके सपोर्ट की आपके चैनल को बहुत आवश्यकता है। और आप सभी को moditiofficial चैनल की तरफ से, moditiofficial परिवार की तरफ से जन्माष्टमी पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आप भी मुझे कमेंट करके शुभकामनाएं दे सकते हैं। सबसे पहली जानकारी यह है कि सभी लोगों को अपने घर में एक छोटा सा झूला कृष्णा जी के लिए बनाना चाहिए। जी हाँ, लड्डू गोपाल के लिए एक छोटा सा झूला अपने घर में बनाना चाहिए। अगर आप अभी तक नहीं बनाते जा रहे आ रहे, आ रहे हैं तो कोई बात नहीं, पर मार्केट में बना बनाया झूला मिलता है और लड्डू गोपाल सभी के घर में रहते हैं। तो एक छोटा झूला बनाइए, लड्डू गोपाल को तैयार कीजिए, श्रृंगार कीजिए और श्रृंगार करने के साथ साथ लड्डू गोपाल के लिए एक मोर पंख तो अवश्य लेकर आइए। जी हाँ, क्या लेकर आना है? मोर पंख। मोर पंख लेकर आइए, बांसुरी लेकर आइए, साथ में लड्डू गोपाल को माखन और मिश्री का भोग तो लगाना ही है हमें, पर इसके साथ साथ धनिया जो आता है, जी हाँ, धनिया का जो खड़ा धनिया आता है ना, उसे सेक ले पहले, आ, आ, सेक कढ़ाई में सेक ले, सूखा धनिया जो आता है सेक ले और सेकने के बाद उसको बारीक कर ले, पीस ले मिक्सी में, और पीसने के बाद उसमें थोड़ी शक्कर मिला ले और उसका भोग कृष्णा जी को अवश्य लगाए। ये हुई हमारी पूजा की बात कि हमें कृष्णा जी की पूजा तो करना ही करना है घर में। अब उपाय क्या करना है, तो देखिए, आप सभी जब कृष्णा जी को मोर पंख और बांसुरी समर्पित करेंगे जन्माष्टमी के दिन, अगर आप नहीं करते हैं तो अवश्य कृष्णा जी के लिए एक मोर पंख और एक बांसुरी तो अवश्य लेकर आइए। मार्केट में आपको बांसुरी कोई बड़ी सी नहीं लाना है, एक छोटी सी बांसुरी मिलती है, भगवान की सामग्री जहाँ मिलती है वहाँ आपको मिल जाएगी। मुश्किल से 20 रुपए की या 30 रुपए की आपको मिलेगी। और मोर का पंख तो मात्र 10 रुपए के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा। तो अगर आपके घर में लड्डू गोपाल है तो अवश्य आपको जन्माष्टमी के दिन मोर पंख और बांसुरी लेकर आना है। आप बोलेंगे दीदी इसमें उपाय क्या है, तो इसमें यह उपाय है कि जो मोर पंख और बांसुरी आप कृष्णा जी को समर्पित करोगे, जब कृष्णा जी का प्रकट उत्सव हो जाए उसके अगले दिन यानी रात्रि 12 बजे के बाद प्रकट उत्सव होने के बाद उस मोर पंख को कृष्णा जी से लेकर अपने घर की तिजोरी लॉकर में उसे रख देना है। इससे क्या होगा, इससे हमारे घर में कभी भी धन लक्ष्मी की कमी नहीं होगी, धन लक्ष्मी संपदा में बरकत होगी और हमें किसी के भी आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर ध्यान रखें, जो बांसुरी समर्पित करेंगे वह बांसुरी कृष्णा जी के पास ही रखना है, उनसे दूर नहीं करना है।
दूसरा उपाय, यह उपाय हाल ही में गुरुजी ने 16 सोमवार शिव महापुराण कथा में बताया था। गुरुजी ने एक कथा बताई थी सुगंधा की। जी हाँ, जो उज्जैन नगरी अवंतिका नगरी की पुत्री है, यानी वहाँ की रहवासी है। तो गुरुजी ने कथा बताई थी कि उनकी जो माँ थी उनका एक नियम था, वह क्या करती थी, महादेव की जब शिवालय जाती थी तो ना धतूरा, ना बेलपत्री, ना जल, कुछ भी लेकर नहीं जाती थी। पर उसका एक नियम विशेष था। वह नियम यह था कि वह इत्र, जी हाँ, जो परफ्यूम आता है, भगवान जी का इत्र आता है, उस इत्र को रुई में डुबाकर, जी हाँ, इत्र की छोटी बॉटल आती है, उसको रुई में डुबाकर उस रुई के फोए को रोज शिवालय जाकर शिवालय की दहलीज पर रखकर आ जाती थी, कोने में खोस कर आ जाती थी। जी हाँ, या फिर वो क्या करती थी कि वो रुई की फोनी से दहलीज पर फेर देती थी। ऐसा करने मात्र से महादेव इतने अधिक प्रसन्न हो गए थे कि उसके सारे मनोरथ महादेव ने पूरे कर दिए थे। तो आपकी कोई मनोकामना है जो काफ़ी समय से पूरी नहीं हो रही है, जो मनोकामना टलती ही जा रही है, आपने बहुत प्रयास कर लिया है, तो कल है अष्टमी तिथि। जी हाँ, तो कल अष्टमी तिथि है, कल शाम के समय प्रदोष काल के समय आप भी यह उपाय कर सकते हैं और महादेव को प्रसन्न कर सकते हैं, मनवांछित फल की प्राप्ति कर सकते हैं। तो ये वीडियो पसंद आए, आपके लिए थोड़ी बहुत भी उपयोगी रहे तो प्लीज़ और लोगों तक शेयर कीजिएगा। shree shivay namastubhyam, हर हर महादेव।